So, Hello and What's up guys, Welcome back in another video So guys, जर कैसे हो, आप सभी लोग, hope आप सभी लोग एक तम बढ़िया होंगे And guys, आज की वाली वीडियो हमेशे की तरह बहुत ही ज़्यादा इंटरस्टिंग होने वाली है Because, आज की यह वाली वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोग बताने वाला हूँ Best Gaming Devices Under Rs. 20,000 And guys, यह वाली वीडियो में जितने भी devices मैंने cover की है सभी के अंदर आपको बहुती बढ़िया प्रोसेसर एक बहुती अच्छी बैटरी लाइफ And, बहुती अच्छा charger भी देखने को मिल जाता है And, इन मैंसे कुछ फोन्स के अंदर आप लोगों को Liquid Cooling Technology का भी support देखने को मिल जाता है जिसकी वाज़ासे आपकी gaming और अच्छी हो जाती है And, इन मैंसे आधे से जादा फोन्स जो ही वो 5G है And, 5G के साथ-साथ future-proof phone भी है And, आप लोगों को बहुती अच्छी gaming करवा के देंगे And, इन मैंसे कुछ फोन्स तो ऐसे है जो कि आपको live streaming तक के करवा के दे देंगे And, lag भी आपको बहुती जादा कम देखने को मिलेगा Live stream के बाद भी So, guys, please, video को जोई शुरू से end तक के देखना And, guys, आज की ये वाली वीडियो में मैंने सिर्फ उन्हीं devices को रखा है जो कि आप लोगों को कम price के अंदर बहुती अच्छे specs निकाल के देते है उन phones को मैंने नहीं रखा है आज की ये वाली वीडियों को एक छूटी इंट्रो के साथ हमेशे के तरह स्टार्ट कर लेते हैं आज की नंबर वन पर फोन निकल के आता है वो हमारा Poco X3 ये वाला जो फोन है ये हमारे पास आ जाता है 6.67H के फुल HD प्लस डिस्प्रे के साथ जो की 120Hz के साथ आता है उसके साथ साथ ये वाला जो फोन है Poco X3 इसमें आप लोगों को अपना Qualcomm Snapdragon 732G देखने को मिल जाता है उसके साथ साथ इस फोन के अंदर आप लोगों को 6000MH की एक बहुत जादा बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है इसमें आप लोगों को 33W का फास्ट तरजर भी देखने को मिल जाता है अगर कैमरे की बात करें तो 64MP के Quad Camera Setup के साथ ये फोन आता है अगर कूलिंग टेकनोलोजी की बात करें तो इसमें आपको Liquid Cooling Technology देखने को मिल जाती है अगर हम इसके प्राइस की बात कर ले तो इसका जो प्राइस निकल के आता है वह 16K एंड 6128 का प्राइस है 17K एंड 8128 का प्राइस है 19K एंड गाइस सेल्स के टाइम पे इस पे आप लोगों को अराम से 2-3 अजार रोपे का आफ देखने को मिल जाता है उस टाइम पे आप इसे एजिली कंसिडर कर सकते हैं एक बहुत ही अच्छी डील आपके सामने निकल के आती है अगर अगर अपन 20,000 की बात करें तो इसमें भी बहुत अच्छा फोन निकल के आता है अगर बात कर लेते हैं हमारे नमबर 4 की तो जो की आता है नार्जो का 30 प्रो अगर ये वाला जो फोने ये आता है हमारे 6.5 एंच के फुल एजडी प्लस डिस्प्ले के साथ जो की 120 हट्स वाला है एड गास, फाइनली अगर बात करें इसके कैमरे की तो इसपे अपको 48 मेका पिक्सल के ट्रिपल कैमरा स्का सेटप देखने को मिल जाता है अगर अब हम लोग इसके बात कर लें cooling technology की तो इसमें भी आप लोगों को liquid cooling technology नहीं देखने को मिलती है इस पे आप लोगों को simple याने जैसा phone अपना रहता normal वैसा ही देखने को मिल जाता है अब बात कर लेते guys finally इसके price के तो guys देखो ये एक lota phone मुझे जो बढ़िया लगता है 15,000 के अंदर जो कि आपको 5G phone आ जाता है और gaming के लिए बहुत ही बढ़ी है अब अगर बात करें इसके base variant की तो जो 64GB वाला RAM variant है इसका तो आपको 16K में देखने को मिल जाएगा 8128 आपको 19K में देखने को मिल जाएगा इस phone के बहुत ही जादा price ड्रॉप होते रहते है और मैंने जैसे पिछली बार आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इसका जो price है वो 15K के अंदर भी आ गया था तो आप इसे easily 15K के अंदर consider कर सकते हो इस phone को अब गयास बात कर लेते हैं हमारे 3rd phone की तो जो कि आता है Realme X7 5G अब गयास इस phone की बात करें तो ये phone आता है 6.4 इंच के M.OLED display के साथ जो की FHD plus display है इसमें आपको 90 Hz का refresh rate भी देखने को मिल जाता है अब बात कर लें इसके प्रोसेसर की तो सब्सक्राइब आप लोगों को इस phone के साथ देखने को मिल जाएगा अगर कैमरी की बात करें तो इस पर आपको 64 MPK triple camera setup भी देखने को मिल जाएगा अब गयास फाइनली अगर हम इसकी price की बात कर लें तो इसका जो बेस बेरियंट है उसका जो प्राइस आप लोगों को देखने को पड़ता है वह हमारा यहां पर 20,000 रूपीज जो कि हमारा 628 का प्राइस आपका 20K पड़ जाएगा तो आप इस phone को भी consider कर सकते हो अंडर रूपीज 20,000 अच्छा phone निकल के आता है एक लौथा AMOLED फोन है जो हमारी लिस्ट में है इस टाइम पर फाइनली बात कर लेते हैं फोन नंबर तू की जो कि यहां पर निकल के आता है IQ का Z3 यह वाला जो फोन है यह अभी अभी लॉंच हो है बहुत ही बढ़िया फोन है अगर इसके specs की बात करें यह आपछ देकने को मिल जाता है बैटरी की बात करें तो इसमें आप लोगों को 400 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है and again 55W का fast charger आपको इसमें देखने को मिल जाएगा अगर आपको इसमें 64 MP के triple camera setup देखने को मिल जाएगा अगर गाइस बात कर ले इसमें तो cooling technology की तो guys इसमें भी आप लोगों को liquid cooling technology मिल जाएगी और सबसे बड़ी technology आपको इसी में मिलेगी जो कि होगी 5 layer वाली liquid cooling technology and guys finally अगर हम इस phone के price की बात करें तो ये phone आपको Amazon पे around 6128 का 20K and 8128 का 21K and 8256 का 23K इसका price आपको देखने को मिल जाएगा and still get time इसका price अगे आपको पता है कि IQ के phone के prices बहुत जल्दी जल्दी ड्रॉप होते तो आप इसे easily अराम से 20K के अंदर consider कर सकते हो so guys finally बात कर लेते phone number 1 की तो जो कि आपमारा निकल के आता है Popo का X3 Pro the ultimate gaming beast under Rs.20,000 and guys यह वाला जो phone है यार यह आपको एकदम ultimate performance निकाल के दे रहा है इस time पे 20,000 Rs. के अंदर अगर हम इसके phone की specification की बात करें तो 6.67 inch की FHD plus 120Hz वाली display के साथ यह phone आता है अनुसके साथ बात करें बैटरी के तो 5000mAh की इसमें बैटरी मिल जाती है 5100mAh की यह मुझे confirm नहीं है बट 5000mAh की बैटरी देखने को मिल जाती ही तित्री स्वाट का चार्जर भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा इसके साथ साथ बात कर ले इसकी camera की तो camera आपको 48MP quad camera setup इसमें आपको देखने को मिल जाएगा उसके साथ साथ अगर guys हम इसके बात कर ले cooling की तो इसमें आपको liquid cooling technology भी देखने को मिल जाएगी जो की इस phone को ठंडा रखती है and guys बहुत ही अच्छा phone है and बहुत जादा लोगों ने इस phone को अभी purchase किया है अगर आप YouTube पे इसके reviews बागरा search करो तो कई सारे videos आपको इसके देखने को मिल जाएगे एंड कई बंदे इवन इसमें कई बंदे इवन इसमें लाइव इस्ट्रीम तक के करते हुए देखा हूं मैंने अभी बहुत बंदे इस phone में लाइव इस्ट्रीम भी करते YouTube पे उन्हें भी आप जाके चेक आउट कर सकते कि इस phone का review कैसा है phone lag करता है नहीं आप वहाँ जाके भी चेक आउट कर सकते है बस मेरे हिसाब से तो यह बहुत ज़्यादा बढ़िया फोन है इस पेक्स के साब से अब मुझे रियल का performance तो नहीं पता बट इस पेक्स के according यह बहुत ज़्यादा अच्छा phone निकल के आता है आज की यह बली वोड़ी में होप सो आप लोगों को वीडियो जो अच्छी लगी होगी तो गयी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को जोड़ी से like कर देना चैनल को subscribe कर देना एंड बाल आइकन भी जोड़ी से द्बा देना मैं मिलता हूँ आप अगली वीडि झाल